नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nameologybyneha चैनल में। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना और अपने कमेंट्स देना ना भूलें। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मेष राशि वालों के लिए 2023 का साल कैसा रहने वाला है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। मेष राशि के जातकों के लिए यह साल काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ग्रहों की चाल इस बात का संकेत कर रही है कि आपको अच्छे अवसर मिलने वाले हैं और अगर आप उन अवसरों का फ़ायदा उठाते हैं तो आपको ऊंचाइयाँ छूने से कोई नहीं रोक पाएगा। 17 जनवरी के बाद जब शनि लाभ स्थान में होंगे तो राजनीति से जुड़े लोगों के लिए यह गोचर शुभ रहने वाला है। आपको अपने उच्च अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा। अपने गुरु और देवताओं की कृपा से कार्यस्थल पर अच्छा सम्मान आपको मिलेगा। राहु लग्न में बैठकर आपको थोड़ा दिशाहीन करने का भी काम करेगा, लेकिन मित्रों की सलाह पर सोच समझकर काम करना होगा। फरवरी के माह में मंगल और शुक्र की चाल अनुकूल होगी। वाणी भाव में मंगल और लाभ में शुक्र भोग प्रदान करने वाले होंगे। अपने प्रेमी के साथ अच्छा और रोमांटिक समय बिताने वाले हैं। पत्नी के साथ कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं। मार्च के महीने में मंगलदेव मिथुन राशि में गोचर करेंगे तो आपके जीवन में बड़े बदलाव आएंगे। अप्रैल के अंत में देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न से ही गोचर करेंगे, जिसके प्रभाव से आपके व्यक्तित्व में एक अलग ही प्रकार का निखार आएगा। जो निसंतान दंपति हैं उन्हें संतान की प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रही है। संतान पक्ष की तरक्की और शेयर बाजार से बढ़िया मुनाफा होगा। मई जून में शुक्र और मंगल के प्रभाव के कारण आपका मन किसी संपत्ति को खरीदने में जा सकता है। इस समय आर्थिक स्थिति को देखकर चलना होगा। लग्न का राहु और लाभ भाव में बैठे शनि की पंचम पर दृष्टि थोड़ी अड़ियल रवैये को जन्म देती हुई नजर आ रही है। इस समय किसी विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण आपको दिक्कत दे सकता है। लग्न में उच्च के सूर्य का गोचर राहु से युति कर ग्रहण दोष का निर्माण करेगा, जिससे सरकारी काम से जुड़े लोगों को कठिनाई आ सकती है। इस समय आपके अहंकार में वृद्धि हो सकती है। जुलाई के बाद सूर्य, बुध और अनुकूल बृहस्पति के कारण आप महत्वपूर्ण कार्यों का संपादन करेंगे। विदेश भाव के स्वामी के लग्न में होने से विदेश यात्राओं का सुख साल के मध्य में प्राप्त हो सकता है। व्यापारी वर्ग के जातकों के लिए समय बढ़िया रहेगा। इस समय आपको अपने जीवन साथी की सेहत का ध्यान रखना होगा। कहीं ऐसा नहीं हो कि आपके दाम्पत्य जीवन में किसी गलतफहमी के कारण कोई समस्या जन्म ले ले। सितंबर और अक्टूबर में आपके जीवन में भविष्य को लेकर रूपरेखा तैयार होगी। इसके साथ ही आपके दाम्पत्य जीवन में एक बार फिर से मधुरता आएगी। जिन जातकों के प्रेम प्रसंग में समस्या आ रही थी, उन जातकों को अब अनुकूल परिणाम मिलेंगे। बृहस्पति की दृष्टि वित्त से जुड़े मामलों में आपको सफल करेगी। राहु का गोचर आपको विदेश से लाभ और साल के अंत में विदेशी यात्रा का सुख प्रदान करेगा।
इस समय नौकरी में आप बढ़िया प्रदर्शन करने में सफल होंगे। एकादश भाव के शनि, लग्न के गुरु और शुक्र के प्रभाव से एक अलग आध्यात्मिक ऊर्जा का अनुभव आप करेंगे। पारिवारिक शांति बनी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए साल का उत्तरार्ध थोड़ा कठिन बना रह सकता है। स्वास्थ्य को लेकर साल के शुरुआत के चार महीने सजग रहें। गुरु के लग्न में आने से भाग्य में वृद्धि और सेहत में सुधार होगा। कुल मिलाकर मेष राशि के जातक अपने करियर में इस साल वो हासिल करने वाले हैं जो उन्होंने सोचा है। दोस्तों, वीडियो को अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपको संबंधित जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए और इसे शेयर अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।